आज हम सीखेंगे किसी भी फ़ोन में Mobile data lock कैसे करते हैं। आपके फ़ोन में मोबाइल डाटा या वाईफाई ऑन रहेगा, लेकिन आपके फ़ोन में internet नहीं चलेगा। अगर आपके घर में छोटे बच्चे हैं, यूट्यूब पर बहुत ज़्यादा वीडियोस देखते हैं और आपका सारा के सारा डाटा ख़त्म कर देते हैं, तो ऐसे में अगर आप यूट्यूब पर internet को बंद कर देंगे, ब्लॉक कर देंगे, तो दोस्तों क्या होगा, यूट्यूब पर internet नहीं चलेगा। आपके फ़ोन में मोबाइल डाटा ऑन रहेगा, लेकिन यूट्यूब पर internet नहीं चलेगा। इस तरह से दोस्तों आप किसी भी ऐप पर मोबाइल डाटा को लॉक कर सकते हैं, पूरी तरह से बंद कर सकते हैं। ये सेटिंग करने के लिए आपको अपने मोबाइल की सेटिंग्स में आना है। इसके बाद आपको नीचे आना है, यहाँ पर आपको ऐप्स सेटिंग में आना है। इसके बाद यहाँ पर आपको एक सेटिंग मिलेगी ऐप मैनेजमेंट या मैनेज ऐप या ऐप लिस्ट, इन तीनों में से आपको एक सेटिंग मिलेगी, आपको इसे ओपन करना है। अब यहाँ पर आपके मोबाइल की सभी ऐप्स आपको दिखाई देगी, सभी गेम आपको दिखाई देंगे। तो जो भी ऐप पर आप internet को लॉक करना चाहते हैं वो ऐप पर आपको क्लिक करना है। जैसे कि मैं यूट्यूब पर करना चाहता हूं तो पहले यहां पर मैं आपको लाइव डेमो दिखा देता हूं। यहां पर मैं ओपन करता हूं यूट्यूब ऐप को, तो आप देखेंगे यूट्यूब ऐप पर internet अभी चल रहा है। यहां पर आप देखेंगे internet यहां पर चल रहा है। अब हम क्या करेंगे, यूट्यूब पर internet को ब्लॉक कर देंगे। Internet हमारे फोन में ऑन रहेगा लेकिन यूट्यूब पर internet नहीं चलेगा। तो यहां पर आपको आना है ऐप मैनेजमेंट में और यहां पर आपको यूट्यूब को ओपन करना है। जो भी ऐप पर आप internet को लॉक करना चाहते हैं वो ऐप को आपको ओपन करना है। यहां पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा डेटा यूजेस, ये वाली सेटिंग को आपको ओपन करना है। अब यहां पर नीचे में आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, disable mobile data, disable wifi. अब आपको देख लेना है आप कौन सा internet यूज़ कर रहे हैं। अगर आप मोबाइल डाटा यूज़ करते हैं तो आपको यहाँ पर डाटा की सेटिंग को ऑन करना है। अगर आप वाईफाई यूज़ करते हैं तो वाईफाई को भी ऑन कर देना है। अब दोस्तों यहाँ पर मैंने दोनों सेटिंग को ऑन कर दिया, इसका मतलब ये हो गया कि यूट्यूब पर वाईफाई और मोबाइल डाटा दोनों भी दोस्तों लॉक हो गए हैं, डिसेबल हो गए हैं। अब यूट्यूब पर internet नहीं चलेगा। अब यहाँ से हम बैक आते हैं। आपको क्या करना है, एक बार रिसेंट ऐप से यूट्यूब को हटा देना है। जो भी ऐप पर आप internet lock करेंगे वो ऐप को आपको क्या करना है, रिसेंट ऐप से क्लोज कर देना है। अब आप यहां पर देखेंगे मोबाइल डाटा ऑन है, हम यहां पर यूट्यूब को ओपन करते हैं तो आप देखेंगे यहां पर यूट्यूब पर internet नहीं चलेगा। यहां पर आप देखेंगे काम नहीं करेगा, जबकि internet हमारे फोन में ऑन है। इस तरह से आप किसी भी ऐप पर internet को लॉक कर सकते हैं, ब्लॉक कर सकते हैं। दूसरी ऐप में internet चलेगा, जैसे कि मैंने इंस्टाग्राम को ओपन किया तो आप देखेंगे इंस्टाग्राम पर internet चल रहा है लेकिन यूट्यूब पर नहीं चल रहा है, क्योंकि यूट्यूब पर हमने internet को ब्लॉक कर दिया है। इस तरह से दोस्तों आप इंस्टाग्राम पर, Facebook पर, कोई गेम पर, किस पर भी दोस्तों आप internet को ब्लॉक कर सकते हैं।
अगर आपको अनब्लॉक करना है तो दोस्तों दोबारा से आपको क्या करना है, यहाँ पर ऐप इन्फो की सेटिंग में आना है और आपको यहाँ पर ऐप मैनेजमेंट में आ जाना है। यहाँ पर जिस ऐप पर आपने internet को लॉक किया है उस ऐप को ओपन करना है। इसके बाद यहाँ पर आपको डेटा यूजेज में आना है और यहाँ पर जो सेटिंग हमने ऑन की थी इसे ऑफ कर देना है। इसके बाद दोस्तों क्या होगा, internet चलना शुरू हो जाएगा। जैसे कि आप देख सकते हैं, अगर नहीं चलता है तो आपको एक बार रिसेंट ऐप से यूट्यूब को बंद कर देना है, दोबारा से ओपन करना है तो आप देखेंगे internet चलना शुरू हो जाएगा, जैसे कि आप देख सकते हैं। अब मान लीजिए ये सेटिंग आपके फ़ोन में नहीं है तो फिर आपको क्या करना है वो भी मैं आपको बता देता हूं। अगर आपके फ़ोन में ये सेटिंग नहीं है तो दोस्तों आपको एक ऐप डाउनलोड करना है। ऐप का डाउनलोड लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वहां से आप ऐप को डाउनलोड करें और ओपन करें। ऐप को ओपन करने के बाद दोस्तों यहां पर आपके मोबाइल की सभी ऐप्स आपको यहां पर दिखाई देगी। तो आपको पहले क्या करना है, नीचे यहां पर आपको सेटिंग को ऑन करना है। ये सेटिंग ऑन करने के बाद जो भी ऐप पर दोस्तों आप internet को ब्लॉक करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। अगर ऐड आती है तो ऐड को यहां से कट कर देना है। ऐड को यहां से कट किए। अब यहां पर आप जो भी ऐप पर internet को ब्लॉक करना चाहते हैं, लॉक करना चाहते हैं, तो उसके सामने जो ये internet का आइकॉन है इस पर आपको एक बार क्लिक करना है तो क्रॉस का साइन आ जाएगा, internet बंद हो जाएगा। ये सेटिंग हमने कर दी। अब आप यहां पर देख लीजिए यूट्यूब पर internet नहीं चलेगा। एक बार रिसेंट ऐप से यूट्यूब को बंद कर देना है, दोबारा से ओपन करना है तो आप देखेंगे यूट्यूब पर internet नहीं चल रहा है। ऐप की मदद से भी आप ये सेटिंग कर सकते हैं। अगर सेटिंग नहीं है तो आप ऐप का यूज कर सकते हैं। दोबारा से आपको ऑन करना है तो आपको आना है ऐप में, जो सेटिंग ऑन की थी इसे ऑफ कर देना है। इसके बाद रिसेंट ऐप से यहां पर आपको यूट्यूब को बंद करना है, दोबारा से ओपन कर लेना है तो यूट्यूब पर internet चलना शुरू हो जाएगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो चैनल को Subscribe करना, लाइक करना वीडियो को और शेयर कर देना।